नमस्कार जनता टेलिविजन को प्रस्तुती दर्शन दिगदर्शन काहरेक्रम मां गोपिरमन उपाद्ध्याय दर्शक होरलाई हारतिक श्वागत अहिवादन गर्दशू पुर्विय देश फने रचिनीने हिमाली उपमाहद्ध्याय का मुलुक हरु मद्धे हामरो देश नेपाल एक हो यहां प्राचीन काल देखिने रिशिमार्शियोरले प्राच विद्धा विज्ञान को श्रिजना गर्दे आये इविशे बस्तु हरु बैदिक बांगमयमा संग्रिहित रहे काचन इने रिशिमार्शियोरु दार्शनिक हरुर नितिशास्त्रकार हरु को ब्यक्तित तर कृतित को परिचय प्रस्तुत गरिने कारिकम को नाम हो दर्शन दिक दर्शन आयको प्रस्तुती मां हमिले बद्ध दर्शन का प्रमुक सिध्धानतकार आचारे हरु को परिचय दिने क्रम मां बद्ध धर्मदर्शन का केई बिदेशी बिद्ध्वान हरु को परिचे का साथ है, वहां हरु को किर्थित्त को बारे मां पनी चर्चा गरने छों, साथ मां केई निती वचन हरु पनी प्रस्तूत करने छों। आजगो प्रस्तूती मां इचिंग को परिचे रहने छों पहिलो, वेन सांग पची भारत आउने अरका, चिनिया बिद्ध्वान तथा तिर्थे यात्री इचिंग को स्थितिकाल, वेन सांग भन्दा केई समय पची को हू। इनी सर्भास्तिवादी सिद्धान तका समर्थक थे, इनको यात्रा ग्रंथमा पचास बंदा बड़ी चिनिया यात्री ओरले भारत को भ्रमन गरेको कुरा उल्लेह गरेका चन। इनको पर्तिष्ठा सुपर्शिद्ध चिन का बद्ध परिब्राजक का रूप मा रहेको चा। इनले अनेकों बद्ध ग्रंथारुको पनी अनुवाद गरेका चन। जस्मद्दे बशु बंदु को अविधार्मकोष्र विज्यप्ति मात्रता सिद्धी पनी रहेका चन। इस्ते ही अरका बिद्ध्वान बुस्तोन इनी तिवती बिद्ध्वान होन। इनको स्थितिकाल 1290 रत 1364 श्वी रहेको देखीं च। तिवती बद्ध परंपरा का अप्रतिम बिद्ध्वान लेखक आचार्य बुस्तोन मोलिक गरंथ का रचनाकार एबं अनुवादक का रूप मापनी परसिद्ध रहेका चन। इनको आपनो समय का अधृतिय बिद्ध्वान थिये इनले लगभग 50 वटा गरंथ हरू लिखे का चन। बोट देश मां बद्ध धर्मकु इतियास नामक ग्रंथ पनी इनको महत्त पुर्ण रचना मानिंच इनको संपुर्ण रचना संसार लाई एरदा तंजूर औ कंजूर गरी दुई भाग मां बाणियेको देखिंच तंजूर नामक संग्रह मां बुद्धका बाणि दर्शन एवं बिचार हरू संकलिच चन्वने कंजूर मां दर्शन देखि भिन्न भिशे हरू जस्मां काभ्य, आयरवेद, जूतिस तंत्र, आधि भिशे बस्त हरू समिट येका चन्व इस्ते ही अरका तेस्रा विद्ध्वान लामा तारा नात इनको स्थितिकाल तेरसे पचतर श्वीरहो, महापंडित रहूल शांकृतियान ले तिभवत का इबद्ध आचार्य का बारे मां आपनो ग्रंथ तिभवत मां बद्ध धर्म नामक ग्रंथ मां पनी चर्चा गरेगा चन्व इनका सम्मन्नमा उक्त ग्रंथ मां भनियको चा लामा तारा नात को जन्म तेरसे प इनको असली नाम ग्याल खं एकुंग दंग सचिंग पो थियो इनको अध्धेन अर्था तिभवति विद्ध विद्धान बुस्तोन का जत्ति को गाम्वरिय पुर्ण थिये न तथा पी इनी बहुश रुत थिये इनले धेरे पुस्त लेखे का चन जस्मा बद्ध धर्म को इतिहास इनको प्रमुख किरती हो यसको यहुटा दुईता इर्योपिन भासमा पनी अनुबाद भहे को थियो इनले गरे को अरको अनुबाद मा स्वरुपा चारे को सारस्वत ब्यागर्न पनी हो जसलाई क्रिष्ण भद्रका साहेता द्वारा संपन नगर्न सफल भहेका थ यह लामातारानास का सम्मंदमा राहुल जी को यो उल्लेख ले अतिनी छोटो जानकारी प्रात्त भही रहे को छो और यह विशेमा धेरेई विस्तार मा जानू ते ती आवस्चेक में ले देखिना र यह भयो लामातारानास को परिचय यह पची अरको चर्चा कुमार जिव जसको स्थितिकाल 325 र 425 र इस्वी रहो आरियन मुल को नाम भायपनी इनी भारतिय मुल का होईनन इनी चीन को तुरकिस्तान नजी कैको यह उटा गाउं मा गाउं कुचा मा जन्मिय का थी जन्मिय को साते बर्समा आपनी आमा संगई इनले बोद्ध दिक्षा ग्रहन गरेका थी इनका गुरु को नाम भुद्ध दत्त थियू इनी सर्वास्त बादी शिद्धान्तमा आधारित महायानी बोद्ध विद्ध्वान थी तिन्से त्रियाशी इस्वी मा जब चीन मा यह उटा सेनापतिले कुचा मा थी आकर्मुन गरे त्यस अंतरगत इनला पनी बंदी बनायर चीन मा लगियो इनको विद्धत तालाई कदर गर्दै चीन का ततकालिन राजाले इनलाई राजगुरु घष्णागरे तेस्पची इनले चीन मा प्रशस्त रुपमा बध्ध धरम धर्शन का विशय मा प्रणुचन हरु तिये जसका माध्यम्बाट धे मानिश हरु बध्ध धरम धर्शन मा दिख्षित पनी भाये इनले आपनो जीवन मा साना ठुला गरी अंठान बेवटा बध्ध धर्शन एवं साहित्य का कृतिय हरु को चीनिया वाशामा अनुबाद पनी गरे जस्वाट चीन वाशी हरु ले बध्ध धरम धर्शन संगा पनी प्राप्त वाहिको थियो इनले आचार्य चतुस्ठाई अर्थात अस्वोष नागार्जुन आरे देवर बशु बंधु को चीनिया भाशामा जीमन चरित्र पनी लेखे का छन। इस्ते गेरी अर्का आचार्य परम अर्थ रहो जस्को स्थितिकाल 529 इशी संबत रहो आचार्य परमार्थ को योगदान विपुल किशिम को मानिंच चीन का धार्मिक राजा उत्ती जस्को स्थितिकाल 529 इशी हो उनले भार्द वाट बद्ध दर्चन तथा अन्य विशे का संस्कृत ग्रंत हरू चीनमा लेवन यवटा चीनिया पंडित हरू को टोरिलाई भार पठाए तेही टोली फरके रचीन जादा पचास वटा संस्कृत ग्रंत हरू रा आचार्य परमार्थ लाई पनी शाथ ही लेर गये चन आचार्य परमार्थ ले बशोबंदु को अभिधार्म कोस का विशेश ग्यातार मानिं थे चीनिया विद्वान हरू संग मिले र परमार परमार्थ ले गरे का अनुवाद हरूमद्दे ऐले पनी ती स्वटा ग्रंत हरू रू उपलवद अचा पनी जस्मद्द अस्वगोष को महायान स्राद्धो पातक शास्त्र आचारय असंग को महायान सब परिग्रह सास्त्र इस्वर कृष्ण को सांखेकारी का जो माठर यह सरी तमाम परकार को धर्म दर्शन सम्मन्दी ग्रंथ हरु को चिनिया भाषा मा अनुवाद उपलवद गरायर भारत को मालवा मा जनम लिये का आचारे परमार्थ को 579 इश्वी मा चीन मा निधन भायो यह त थियो क्या विदेशी बद्ध विद्वान हरु को परिचाय अभब मो निती भचन तरफ परवेश करना चाहांचू आजको पहलो परसंगमा मानिस्का लागी अपे च्याकरित कुन-कुन-कुरा उत्तम मानिन चना है बन्ने सम्मन्दमा यो निती पदले भतायको चा को ध भूत दया किम सोख्यम अरोगिता जगती जन्तो स्नेह सद्वावकिम पांडित्यम परिच्छेदा समय उचित पद्ध मालिका को चाहसियू पद्ध होयो इसको तात्परे हो सबई धर्म को मुख्य सार भने को क्यो मन्ने बिशयमा बिचार गर्दा प्राण यहरुमा ची दय गर्ण ने सबन्ना परमुख दार्म मानियेको चाह बास्तविक सुख क्यो भने बिशयमा बिचार गर्दा आरग्य अधवा निरोगिता नहीं अधवा स्वास्ते अनुकुल रहनु ने बास्तविक सुख वणियेको चाह मानिशमा प्रेम्रस्नेह कुन-कुन-कुराले बन्ने सम्मन्द मां विचार गर्दा शद भाव द्वारा मात्र, मानिश मां तेस परकार का भावनाहर को ब्रिद्धी हुँँच वास्तविक विद्धथा क्य हो बन्ने भिशाय मा विचार गरदा ऐसल कमसल कुरा को बिष्ट्रेशन गर्ने चेमता नहीं वास्तविक विद्धता हो अरभानी रभानी औरो हम भरानीज्च? वनने कुराय सकत LIVE प committees रेकेर यो यस्ते गरिये म्यावार को परसंगत आपनो मतलव सिद्ध नहुन जेल सम्म मात्र सवेले चाख मांचन तर अशकत वाय पची शब वेले हलांगर चना बन्ने सम्मंदमा यो निति पदले बताय को चा यावद वित्तो पारजितम सकता स्तावन निजप परिवारो नरकता मन्चा जरजरी भूत देहे बारता कोपी कर्तुम नबान चती गेहे समयो चित पद्ध मालिका अडचा लिशन उपद्ध होयो इसको तात्परे हो मानिसको जीवनमा जबसम्म उसले कमाई धमाई गर्न सक्चा सवय ले उस परती अनुराग व्यक्त गर्दचन हाई हाई गर्दचन जवसको शरीर बुड़ो हुँँचा के गर्न सकने अवस्ता मां होदाई न तेसलाई गर का मानिस होडले पनी खोज खवर निदी खुदी गर्न चाड़ी दिन चन बन्ने कुरा यो निदी पद्ध ले बतायो इस्तेगरी आरको परसंगा खास करे रह मानिस को मंगल करल लानु भई रहा नचा कै वन्ने सम्मंद मां यो निदी पद्ध ले बताय जात Sa पठतो नास्थी मुर्खत तम जबत्धो नास्थी पातं मौनिनौ कल नास्थी नश्थी नभायम चाष्ति जागरृत समयो चित पद्ध मालिका एकत्तरों पद्य हो यो इसको उतात्परे हो सने भरी अध्येन गरी रहने मानिसमा अज्ञानता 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 वहने कुड़ाहरू सुता नस्ट भहेर जांचन सने भरी दिमाईगी रूपले अपडेट भही रहांचा सने भरी स्मरल गरी रहनाले कुने परकार को संकट अथवा आपत आई पर्दा जट्ट त्यसले सहयुक प्राप्तगारन सकता चा बिवाद भही रहे को बेलामा मौन रहनुने शप्पतना बेश्कुडा होना जांचा र कोईले इपनी इस्ता परकार का जगडामा फोसनु पर् बन्ने कुरा योनिति पद्दले पतायो इस्ते करिया और को परसंगा लोवी ब्यक्तिले आर्जनगरे को संपत्ती के काम लागदे ना अथा लोवी अथवा कॉन्यूस ब्यक्तिले आर्जनगरे को संपत्ती के काम लागदे ना ए बन्ने संबंधमा योनिति पद्दले पता समय उच्छित पद्ध मालिका 34 उपद्ध हो इसको तात्परई हो कमिला ले जम्मागरे को धान्यादी अन्न तो क्या काम लाग देना मौरी ले जम्मागरे को महापनी उसलाई उपभोग गरना उसले पाहुदाई नर अरके ले उपभोग गर दिन्छा कॉन्यूस या लोभी मानिस ले जम्मागरे को संपत्य बनी त्यो अरके उपभोग मारे बच्छित अरके लागी होंच अर्थात आपना लागी तेसले कुने स्वहग गर देनर तेसको संबूल नास भाहरे जान्छा बन्ने कुरा यो नितिपद्ध ले बतायोरा मानिस हर्दम दानशिल अथा अरके लागी होनु पर्द चा भन्ने निसकर सपनी एस नितिपद्ध को रहे को छा इस्ते गेरे अरको परसंगा के इस्ता नित्यकर्म वरुचन जसले करदा स्वस्त रहन सकिन चाये बन्ने सम्मन्नमा यो नितिपद्ध ले बतायो छा दिनान ते चा तक्रम किम वईद्ध स्वस्त पर्योजनम समयोचित पद्ध मालिका छाये शिमु पद्ध हो इसको तात्परे हो रात्री का समयमा अथवा शुत्ने भेलामा दूद पिवनू रामरों चा वने ब्यान उठेर सब्दा पहले पानी पिवनू असाद्ध रामरों चा बोजन गर पिशागे बच्ची दही अथवा मही खानू रामरों चा इकुराहरु को नित्य सेवन गरनाले शक्वर बवध्यको आवेश्यकतानी परदेन बन्ने कुरा यो नितिपद देले बतायो इसते गरी कुन-कुन कुरा को स्रिमा काहा काहा सम्मा हुन चा बन्ने सम्मन्ध मा यो बिशागान तम गतामेगा प्रसवान तम ही यो वनम प्रणामान तम सताम कोपो या चनान तम ही गवरवं समयो चित पद्यमालिका उनिन पचासमों पद्य हो इसको उतात परे हो बिशागा नच्चेत्र को पालो आए पची अर्थात असोज सम्ममा आई पुदा नपुदे प्रलाम नगरदाज सम्म या च्छम नगरदा नगरदाल सम्म माइला को योवन अथम पुरुसर को रिष्रा कायम रँचा रचेत्र अनिन परे आपने वर गोरिष अथ बावरु शांत वायर जान्चन। रभ मांगने कामगरनाले मानिसको आत्मगोरब पनी नस्ट वायर जान्चन। अर्थात अनावस्यक रुपा मांगने कुडाहरु पनी जाती है न। बन्ने कुडायो नितिपद्देले बतावनों खजे। इसते गरे अरको पर्संगा असल डिवतित तोर को बोलि रभ्यभार मां एक रुपता हुँचा। बंडे संबन्दमा यो नितिपद्देले बतावनों खजे। यथा चित्ते तथा बाची यथा बाची तथा क्रिया चित्ते बाची क्रिया यामचा। साधु नाम एक रूपता समयो चित पद्धे मालिका यो तेरों पद्धे हो यो इसको तात्परे हो जस्तो कुरा मन मा रहन चा अधा चित्त मा रहन चा स्वय अनुशार को कुरा बोली बाचन वाट प्रकट होंच जस्तो कुरा बोली बाचन वाट प्रकट होंच ते अनुशार बेभार मां पनी ब्यक्त हुना जान छो तेसे कारन असल ब्यक्तियोर को चिन्न वने को बोली बचन बेभार मां सनई भरी एक रूपता रही रहनुनी हो बन्ने कुरा एस नीति पदले बताऊनों खजेको हो इस्तेगरी अरको परसंगा मुर्ख यवं दुरजन हरु को क्यक्य हुन बन्ने संबंध मां यो नीति पदले बताएको चा मुर्खष्य पंच चिन्नानी गर्वी दूरवचनानी चा हठी चा प्रियवादी चा परोक्तम नईव मन्ने ते समयोचित पद्देमादी का पोईतिशम पद्दे होयो इसको तात पर यो जुरजन र मुर्ख क पानाच वटा मुख्यल लक्षन अथवा चिन्ना हरू उन्चन पईलो कुरा त उसको बोली में सने वारी गमंडी पना जालगी चा उज्यकुरा बोलन परिपने नी एकदम अफलाई परदसन गर्नी गमंडी कीशिमली बोल्दा चा दोसरो कुरा बोली बिच्चे दूरवच प्रयोक बोलन टेषलोगते बोलत से。 आफम लूहा सब्टन आफ़ उन्सोरी कुरूल यजङशय पारने नोसरी बोल्दाई। को नाफथ चेदम्य पर जमेषने नाखने बोल्दाई पांच्व उन्स को बहा है चाहा है पड़ जलाई होनुका मुख्य लच्छनवरु हुन बन्ने कुरायो नितिपद्धिले बतायो इस्तेगेरियार को परसंग के कुरायो इस्ता हुंचन जसलाई शुरुमा प्राप्त गर्द मनुरुमुंच त्यसलाई निश्पन्न गर्नु परदा प्रानांत सम्मको कोष्ट होन सक्च बन्ने कारम च गर्भम च रिनम च स्वानम ऐ थुनम आगमे शुक्खमा अपनोती निर्गमे प्रान संकतम समयोचित पद्धिमालिका इसको तात्परे हो मानिशले अत्यदिक रुपमा चाहना गर्ने कुरा अधिकार हो अधिकार प्राप्त गर्नत सजिले भहयो तर अत्यसलाई गर्व संचिले इसनलाई प्राप्त होँच तर गर्व वानम बच्चा जनमा होन असा थे दुखा हुआँच तर गर्व रीन प्राप्त गर्न शंच तर रीन को चुक्ताअ गर्न को लागी मैंजलाई कठीन उँछ त कुकुर को मैथउन पनी तेस्ते परगार क उनल उच उर अरवटा कुड़ा हरो शुर्मान निक्रई आधन दाय कोंचन मने पच्छी निस्पन उने बेलामा प्राण संकटाई मा पार्नेगरी दुखदाई होने गर्दाचन मनने कुड़ा यो नितिपदेले बतायो फोकटी अकिशुम को नमस्कार आशेरवार ले क्या पेनी फाल स्मय उचित पद्यमालिका पंधन उपद्यो यो इसको तात्परयो कुणी पनी पनी प्रयोजन सिद्ध गर्न नसकने आथवा सक्ति नवयको मान्चे लाई हजार उपटग नमस्कार आई नमस्कार गरे पनी योडा साक को त्यंद्रो पनी पावनु सके रही नहां तेस्ते सक्ति नवयको मान्चे नमस्कार आदर इत्यादी तेसले कुनी परकार को उपलवधी दिन सक्देन बने संबंध मायू निति पद्यले बतायो दर्शक मानवाबरो अलोग लाई निति परसंग मेले हैं समन्निवेदन गरें प्राच्य विध्याविक ज्यान को उद्गम स्थ अलमद्दे एक मानियको यस भूठ्चेत्रवाट और लाई पनी इविशे वस्तुवारे परिचित गरावने उद्धेशले आयजानागरियको दर्शन दिगर्शन कारिक्रम आजलाई यत्तिनी निवेदन गरें साकर इवी मित्र विपिन शिर्वास्तम का साथ मों गोपिरम पाध्यायो विदा वांग विच्चू धन्यवाद नमस्कार